हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका स्वागत है आपके अपने channel study with Tiwari ji में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे अपने जियोग्राफी के सेशन में, जैसा कि आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है भारत के प्रमुख जलप्रपात। तो हम अपने टॉपिक पर चलने से पहले आपको बता दें फ्रेंड्स कि यहाँ पर हमने कुछ लिंक प्रोवाइड करवाई है, जिस पर आपको क्या करना है कि ये हमारी लिंक जो है पहली फेसबुक पेज की है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना है। साथ ही में फ्रेंड्स आपको बता दें कि हमारे द्वारा जो है यूट्यूब की लिंक दी गई है, आप इस पर क्लिक करके हमारे channel study with Tiwari ji को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही में बेल आइकन पर भी प्रेस कर लीजिएगा। हम आपको बता दें फ्रेंड्स कि अगर आपको हमारे यूट्यूब चैनल की वीडियोज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलिएगा। यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, आप इस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको क्या होगा कि हमारी टीम के द्वारा आपको इस चैनल पर जो भी विशेष संबंधित PDF available करवाए गए हैं और आप जा कर के आसानी से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ मूव करते हैं। देख लीजिए आज का हमारा टॉपिक जो जलप्रपात हम समझ लेते हैं। तो जलप्रपात किसे कहते हैं जान लेते हैं। यहाँ देख लीजिए जलप्रपात जो है आपका ये लिखा गया है क्या, पहाड़ों की चट्टानों से गिरने वाली नदी या नालों को जलप्रपात कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है, पहाड़ों या चट्टानों से गिरने वाली नदी या नालों को जलप्रपात कहा जाता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जो है आपका ये पहाड़ है और क्या है, आगे बात करते हैं फ्रेंड्स, ये देख लीजिए तो ये आपका पहाड़ हो गया, यहाँ भी ये आपका पहाड़ है। तो क्या करें, पहाड़ों की चट्टानों से गिरने वाली नदी या नालों को जलप्रपात कहा जाता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जो पहाड़ है, पहाड़ के ऊपर से अगर जल गिरता है ऊंचाई के साथ तो क्या होता है कि इसे हम जलप्रपात कहते हैं। अगर ये पहाड़ के ऊपर से सीधे आकर के जल जमीन पर नीचे गिरता है और काफ़ी तेजी से गिरता है तो क्या होता है, जलप्रपात कहलाता है। वहीं पर बात कर ले फ्रेंड्स, झील जो होती है आपकी वो पहाड़ों के ऊपर से ना आकर के सीधे किनारे से आती है और वो भी क्या होता है, किनारे से आकर के जब गिरती है तो उसे झील कहते हैं। तो I hope आपको जलप्रपात और झील में जो डिफरेंस है वो समझ में आ गया होगा। आप देखते होंगे जलप्रपात और झील एज अ सेम दिखती हैं, लेकिन उनमें कुछ थोड़ा सा माइनर सा अंतर होता है।
आगे बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो लिखा गया है कि भारत के अधिकांश जलप्रपात जो होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, तो दक्षिण भारत में पाए जाते हैं। जो भारत के जलप्रपात होते हैं वो किस क्षेत्र में पाए जाते हैं, तो प्रायः वे दक्षिण भारत में पाए जाते हैं। तो I hope friends आपको जलप्रपात समझ में आ गया होगा अच्छे से। हम आगे बात कर लेते हैं कौन कौन से जलप्रपात हैं, भारत के प्रमुख जलप्रपात को देख लेते हैं। तो यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, बताया गया है ये प्रपात है आपका और कौन सा प्रपात किस नदी पर स्थित है, साथ ही में उसकी ऊंचाई की बात करेंगे और किस राज्य में स्थित है। तो चलिए फ्रेंड्स हम एक एक करके समझ लेते हैं। तो यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जो है जलप्रपात ये ऊंचाई में है आपका, तो कौन सा जलप्रपात सबसे ऊंचा है, उसके बाद कौन सा है, ऐसे ही हमने क्रम वाइज लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जो है अभी तक का वो कौन सा है, तो कुंचिकल जलप्रपात है। और कुंचिकल जलप्रपात जो है ये कहाँ है, किस नदी पर है, तो वराह नदी पर है। साथ ही में इसकी ऊंचाई की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये 455 मीटर ऊंची है और किस राज्य में है, तो कर्नाटक राज्य के शिमोगा जिले में स्थित है। आगे बात करें फ्रेंड्स तो आपका है बारेही पानी। बारेही पानी जलप्रपात जो है आपका ये कहाँ है, किस नदी पर है, तो बारेही पानी जलप्रपात जो है आपका ये बुधवलंग नदी पर स्थित है। और इसके ऊंचाई की बात करें फ्रेंड्स तो ये जो है 399 मीटर ऊंची है। और साथ ही में देखिए फ्रेंड्स ये किस राज्य में है, तो ये ओडिशा राज्य के मयूरभंज जिले में स्थित है। तो कहाँ स्थित है, ओडिशा राज्य के मयूरभंज जिले में स्थित है। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स दूध सागर पे। दूध सागर जो है आपका ये किस नदी पर है, तो ये आपकी मांडवी नदी पर स्थित है। और देख लीजिए इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो 310 मीटर ऊंचा है। और किस राज्य में है, तो कर्नाटक और गोवा राज्य की सीमा पर स्थित है। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स ये मीनमुट्टी की। मीनमुट्टी जलप्रपात जो है आपका ये किस नदी पर है, तो कल्लर नदी पर है। और इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो 300 मीटर ऊंचा है। और साथ में देखिए तो केरल राज्य के वायनाड जिले में स्थित है। आगे देख लीजिए फ्रेंड्स बरकाना जलप्रपात की बात करते हैं। बरकाना जलप्रपात जो है आपका ये सीता नदी पर स्थित है और 259 मीटर ऊंचा है और कर्नाटक राज्य के शिमोगा जिले में स्थित है। नेक्स्ट पे बात करते हैं फ्रेंड्स जोग या महात्मा गांधी जलप्रपात, ये आपने कई बार नाम भी सुना होगा। तो जोग या महात्मा गांधी जलप्रपात जो है आपका ये किस राज्य में स्थित है और कौन सी नदी पर स्थित है देख लीजिए। तो ये सारावती नदी पर स्थित है, 253 मीटर की ऊंचाई पर है और कर्नाटक राज्य के शिमोगा जिले में स्थित है।
आगे बात करते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट पे, तो देख लीजिए ये खांडाधार जलप्रपात है। खांडाधार जलप्रपात की बात करें किस नदी पर स्थित है, तो कोरापानी नदी पर स्थित है। साथ में इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो 244 मीटर ऊंची है और ये किस राज्य में है, तो ओडिशा राज्य के सुंदरगढ़ जिले में स्थित है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स ये पेंचाला कोना है। पेंचाला कोना की बात करते हैं तो ये जो है किस नदी पर है, तो कांदालेरू नदी पर स्थित है। अगर हम इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो 219 मीटर ऊंची है। और साथ में अगर हम राज्य की बात करते हैं फ्रेंड्स तो ये आंध्र प्रदेश राज्य के नेल्लोर जिले में स्थित है। यहाँ देख लीजिए कुने की बात करते हैं, कुने जो है आपका ये 200 मीटर ऊंचा है और महाराष्ट्र के लोनार जिले में स्थित है। आप जानते हो कि लोनार जो है आपका एक प्रकार की झील भी है। महाराष्ट्र की झील जो है लोनार झील, ये झील भी है और ये एक प्रकार का जिला भी है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स चेन्ना की बात करते हैं तो चेन्ना जो है आपका जलप्रपात किस नदी पर, नर्मदा नदी पर स्थित है और कितने मीटर ऊंचा है, 183 मीटर ऊंचा है। और साथ में बात करते हैं किस राज्य में है, तो गुजरात राज्य में स्थित है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स बिहार जलप्रपात की बात करें, बिहार जलप्रपात जो है आपका ये टोंस नदी पर स्थित है, 100 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और किस राज्य में है, तो ये राजस्थान राज्य में स्थित है। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट पे चलेंगे तो यहाँ देख लीजिए हुंडरू जलप्रपात है जो आपका, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो हुंडरू जलप्रपात आपका किस नदी पर स्थित है, स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। ऊंचाई की बात करते हैं तो ये 98 मीटर ऊंची है। और साथ ही में अगर राज्य की बात करते हैं तो झारखंड राज्य में स्थित है। यहाँ देख लीजिए चूलिया जलप्रपात, चूलिया जलप्रपात जो है आपका किस नदी पर है, तो चंबल नदी पर है। कितने मीटर ऊंची है, तो 18 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और राज्य की बात करते हैं तो राजस्थान राज्य में स्थित है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स शिवसमुद्रम जलप्रपात, ये भी एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जाने वाला प्रश्न है। तो शिवसमुद्रम जलप्रपात जो है ये काफ़ी बार पूछा गया है। यहाँ देख लीजिए अगर नदी की बात करते हैं शिवसमुद्रम जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, तो कावेरी नदी पर स्थित है। और कितने मीटर ऊंचा है, तो 90 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और किस राज्य में, कर्नाटक राज्य में स्थित है। अगर हम कपिलधारा जलप्रपात की बात करते हैं, कपिलधारा जलप्रपात जो है आपका, तो कपिलधारा जलप्रपात जो है आपका ये किस नदी पर है, नर्मदा नदी पर है। और साथ ही में देख लीजिए इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो 30 मीटर ऊंचा है। और किस राज्य में है, तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स काकोलत जलप्रपात है आपका। काकोलत जलप्रपात जो है ये किस नदी पर है, तो ये आपका जो है काकोलत नदी पर ही स्थित है। और अगर हम इसकी ऊंचाई की बात करते हैं तो ये 50 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और किस राज्य में है? बिहार राज्य में स्थित है। तो I hope friends आपको जलप्रपात समझ में आ गए होंगे। जैसा कि हम आपको बता दें इनमें जो आपका इम्पोर्टेंट रहने वाला है वो कौन कौन सा है। वैसे तो इसमें सारे इम्पोर्टेंट और एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, लेकिन देख लीजिए कुंचिकल जलप्रपात जो है आपका ये भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है अभी तक का। तो ये जो है सबसे ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात है। मीटर में हमने बता दिया 455 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और ये बेहद ही इम्पोर्टेंट है। आप आगे देख लीजिए फ्रेंड्स, ये दूध सागर की बात करते हैं तो ये भी इम्पोर्टेंट है और ये भी पूछे जाने वाला प्रश्न है। तो ये मांडवी नदी पर है, 310 मीटर की ऊंचाई पर स्थित, किस राज्य में? कर्नाटक और गोवा की सीमा पर स्थित है। यहाँ देख लीजिए फ्रेंड्स, ये जोग या महात्मा गांधी जलप्रपात, महात्मा गांधी को ही जोग जलप्रपात के नाम से जाना जाता है। तो ये किस नदी पर है? सारावती नदी पर है और कितने मीटर की ऊंचाई पर है? तो 253 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और कहाँ? तो कर्नाटक राज्य के शिमोगा जिले में स्थित है। ये भी आपका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है। आगे देख लीजिए फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं तो यहाँ देख लीजिए आप, ये आपका पेंचाला कोना जो है और खांडाधार जो है आपका, ये खांडाधार, ये दोनों इम्पोर्टेंट हैं, इसको भी आप देख लीजिएगा। आगे बात करते हैं तो हुंडरू जलप्रपात जो है आपका ये बेहद ही इम्पोर्टेंट है और किस नदी पर देख लीजिए, हमने बताया स्वर्णरेखा नदी पर है। कितने मीटर की ऊंचाई पर? तो 98 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और राज्य की बात करें झारखंड राज्य में स्थित है। आगे यहाँ देख लीजिए चूलिया जलप्रपात, ये सारे जो हैं बेहद इंपॉर्टेंट है। सुसमुद्रम हो गया आपका, ये भी इम्पोर्टेंट है और कपिल धारा की बात करें तो ये भी इम्पोर्टेंट, काकोलत भी आपका इम्पोर्टेंट है। अगर हम पूछे भारत में सबसे छोटा जलप्रपात जो है अभी तक का देख लीजिए चूलिया जलप्रपात है और कितने मीटर की ऊंचाई पर है? तो 18 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। किस नदी पर है? चंबल नदी पर स्थित है और किस राज्य में? तो राजस्थान राज्य में है। तो I hope friends आपको जो जलप्रपात है अच्छे से समझ में आ गए होंगे, हमने अच्छे से बता दिया है। जो भी इम्पोर्टेंट जलप्रपात थे हमने उन्हीं को लिया है और हमने जो है ऊंचाई से लिया है, ऊंचाई के क्रम में लिया है इसको। तो भारत के जो प्रमुख ऊंचे जलप्रपात है हमने उस पर बात किया है। तो आपका सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल हो गया, उसके बाद आपका बारेही पानी है, दूध सागर हो गया, मीन मुट्टी है, बरकाना है, जो महात्मा गांधी है, खांडाधार है और साथ ही में क्या है पेंचाला कोना है, कुने है, चेन्ना है, बिहार है, हुंडरू है और क्या है फ्रेंड्स आपका चूलिया हो गया, शिवसमुद्रम हो गया, कपिल धारा हो गया, काकोलत हो गया। हमने जो है इतने जलप्रपात को ले लिया है। तो आपको बता दें फ्रेंड्स आपका एक जलप्रपात और है, चित्रकूट जलप्रपात है, जो कि कहाँ है? छत्तीसगढ़ राज्य में और किस नदी पर? इंद्रावती नदी पर है। बता दें साथ ही में फ्रेंड्स आपकी चित्रकूट जलप्रपात जो है आपका, इसको नियाग्रा जलप्रपात के नाम से जाना जाता है।
तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब एक और है धुआंधार जलप्रपात की बात कर ले। धुआंधार जलप्रपात हमने लिया नहीं है सेशन में, लेकिन हम ऐसे ही आपको बता देते हैं ओनली। तो धुआंधार जलप्रपात जो है आपका मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है और किस नदी पर स्थित है? तो नर्मदा नदी पर स्थित है। ये भी पूछे जाने वाला प्रश्न है, नर्मदा नदी पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? धुआंधार जलप्रपात है आपका, ये पूछा जाता है एग्जाम में। तो I hope आपको जलप्रपात जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने जो है झील के बारे में भी अच्छे से पढ़ा है, तो आप जा करके अभी तक नहीं देखे तो प्लेलिस्ट पर जा करके हमारी वीडियोज को देख सकते हैं। साथ ही में फ्रेंड्स हमने नदी पे भी वीडियोस ली थी, तो आपने अभी तक जो कोई भी वीडियो ज्योग्राफी सेशन की नहीं देखी और आपका कोई टॉपिक रह गया है, नहीं समझ में आया, तो प्लीज़ आप जा कर के प्लेलिस्ट पर देख सकते हैं जो भी वीडियोज़ हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप जो है एक एक करके चीज़ों को समझेंगे तो आपको सभी चीज़ों को समझने में आसानी भी होगी और जियोग्राफी सेशन आपको अच्छे से समझ में आने लगेगा। इससे क्या होता है कि जियोग्राफी से बनने वाले जो प्रश्न हैं आपके, ये एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और जो है आपका आने वाली जो भर्ती परीक्षाएं हैं आपकी सभी उनमें भी पूछे जाएंगे। जैसे कि आपका जो हो गया आने वाली भर्ती परीक्षा जूनियर की हो गई, ये सुपर टेट की हो गई। साथ ही में फ्रेंड्स आपकी प्राथमिक की भर्ती आएगी, तो जब भी आएगी लेकिन उससे क्वेश्चन बनते हैं। और साथ ही में आपको बता दें कि आपके आने वाली जो भी लेखपाल की परीक्षा आने वाली है इस टाइम, इसमें भी क्वेश्चन बनेंगे। और बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, तो SSC GD हो गया आपका, या अन्य जो भी परीक्षाएं हैं आपकी, उन सभी में ज्योग्राफी सेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, GS के पोर्शन पूछे जाते हैं और करंट अफेयर्स भी आपके पूछे ही पूछे जाने हैं। तो आपको बता दें फ्रेंड्स कि हमारी टीम के द्वारा इतनी मेहनत की जा रही है, आप सभी के लिए निःशुल्क क्लासेस दी जा रही हैं, तो आप लोग प्लीज़ इसका लाभ उठाइए और पढ़ते रहिए। दिन रात में ऐसे ही कर दीजिए कि बस आपको नौकरी पानी ही है, आप अपनी मंजिल तक पहुंचना ही है, तो आपको पढ़ना पड़ेगा। ये नहीं कि आपको भगना है, अपनी पढ़ाई से पीछे भग जाना है। तो करंट अफेयर्स की क्लास हमारे टीम के द्वारा बहुत अच्छे से दी जा रही है, प्लीज़ आप उसे डेली देखिए, मिस मत करिए, क्योंकि आप थोड़ा थोड़ा करंट अफेयर्स पढ़ेंगे तभी आपको जा कर के आगे काम आने वाला है, तभी आपको समझ में भी आएगा। आप एक दो दिन में अगर करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो आपको समझ में नहीं आएगा और जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं करंट अफेयर्स में वो समझ में नहीं आएंगी। तो इसीलिए हम आपसे बार बार कह रहे हैं कि प्लीज़ आप उस क्लास को मिस मत करिएगा, उसे ज़रूर देखिएगा। और साथ ही बता दें फ्रेंड्स कि आपको हमारी टीम के द्वारा साइंस की क्लास दी जा रही है, साथ ही में मैथ की क्लास दी जा रही है। तो मैथ जो है आपका बेसिक लेवल से पढ़ाया जा रहा है, तो आप भी उसे अच्छे से देखिए। अगर आपको मैथ नहीं समझ में आती है, कोई प्रॉब्लम है, तो आपको मैथ आने लगेगी।
आगे बता दें फ्रेंड्स कि आपके लिए जल्द ही जीएस की क्लास लाई जाएगी। जीएस की क्लास जो है वो आपके लिए बेहद ही इम्पोर्टेंट है। हम आपके लिए साथ ही में हिंदी की क्लास लेकर के आ रहे हैं, इस टाइम जियोग्राफी की क्लास लेकर के आ रहे हैं और बहुत जल्द ही हम आपके लिए हिस्ट्री की या कोई अन्य क्लास लेकर के आने वाले हैं जो कि आपके लिए एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो हम फिर से आपको बता देते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो है लिंक दी गई है, ये फेसबुक पेज की लिंक है, आपको इस पर क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लेना है और साथ ही में आपको यूट्यूब की लिंक दी गई है, आप जो है इस पर क्लिक करके हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही में वीडियो अगर पसंद आती है तो आप उसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। और साथ ही में फ्रेंड्स आप बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिएगा, इससे क्या होगा कि जो भी हमारे वीडियोज़ हैं वो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। यहाँ बता दें फ्रेंड्स आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, आप इस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा कि आपको जो है हमारे चैनल के द्वारा जो भी वीडियोस दी जा रही हैं उससे संबंधित पीडीएफ भी अवेलेबल करवाए गए हैं और आप उसे आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, हम फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ जियोग्राफी के ही सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, thank you.